दोस्तों, जहां जब नवंबर में ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड चैंपियन बनी थी तो उन्हें कोई रिसीव करने भी नहीं आया था। इधर भारतीय टीम वर्ल्ड चैंपियन बनकर भारत पहुंची है तो उसका गजब का स्वागत किया गया है। ऐसा भव्य स्वागत की पूरी दुनिया देखकर जल गई। ढोल नगाड़े, गाने बाजे, लोगों की भीड़, जिसे देखकर भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी भी बेहद इमोशनल नजर आए। अब इसको लेकर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों ने बड़ा बयान दे डाला है। पैट कमिंस से लेकर ट्रेविस हेड, ग्लेन मैक्सवेल से लेकर डेविड वार्नर जैसे खिलाड़ियों ने जो बोला है, सच में उसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो आइए चलिए दिखाते हैं उनके बयान का पूरा वीडियो, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, उनतीस जून की शाम बारबाडोस के मैदान पर सत्रह साल बाद T20 world cup जीतकर भारतीय टीम भारत आ चुकी है। वर्ल्ड चैंपियन का इस तरीके से स्वागत किया गया है जिसे देखकर भारतीय कप्तान Rohit Sharma से लेकर विराट कोहली सभी इमोशनल नजर आए। भारतीय टीम के भारत लैंड करते ही वहां पर हजारों की भीड़ थी। वहां पर कई सारे लोग भारतीय टीम के साथ सेल्फी लेने के लिए बेकरार थे। वहीं आपको याद होगा दो हज़ार तेईस के वनडे वर्ल्ड कप को जीतकर जब भारतीय ऑस्ट्रेलिया वहां पहुंची थी, अपने देश में उन्हें रिसीव करने भी कोई नहीं पहुंचा था। इधर भारतीय टीम के लिए ढोल नगाड़े तैयार थे, हजारों की भीड़ थी। भारतीय टीम को देखने के लिए लोग घरों से निकलकर सड़कों पर उतर चुके थे। भारत के प्रधानमंत्री मोदी ने भी भारतीय टीम का भव्य स्वागत किया और पूरी की पूरी भारतीय टीम के साथ एक तस्वीर भी खिंचाई। वर्ल्ड कप ट्रॉफी के साथ टीम इंडिया ने केक काटे, हर कोई जश्न मना रहा था। वहीं इसी शाम मरीन ड्राइव में लाखों की भीड़ के बीच ऐतिहासिक विक्ट्री परेड ने तो इतिहास लिख डाला। पूरी दुनिया में ऐसा हुजूम किसी के लिए नहीं उमड़ा था जो भारतीय खिलाड़ियों के लिए आया। साथ ही बीसीसीआई ने वानखेड़े के मैदान पर उनके सम्मान में उन्हें एक सौ पच्चीस करोड़ का चेक थमाकर उनकी मेहनत का जो इनाम दिया, सच में वो सेलिब्रेशन देखने लायक था। टीम इंडिया का इतना भव्य स्वागत देखने के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैरान रह गए। अब उन्होंने बड़ा बयान देते हुए कहा है कि सच में उसे सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। जी हां, सबसे पहले आपको बता दें, ऑस्ट्रेलियाई दिग्गज बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल ने कहा, हमारी टीम ऐसी है जिसके पास सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप है। हमने अपनी टीम के लिए क्या कुछ नहीं किया है, अपने अपने देश को सबसे ज्यादा गर्व कराया है, लेकिन यहाँ के लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता, हमको उतना सम्मान नहीं मिला। भारत के लोगों का भारतीय टीम के प्रति प्यार देखकर दिल भर आया है। ऐसा स्वागत देखकर सच में मेरी भी आंखें चकाचौंध हो गई हैं। असली मायने में वर्ल्ड कप विजेता भारतीय टीम ही है। जिस तरीके से उनका स्वागत किया जा रहा है, जिस तरीके से वहां के प्रधानमंत्री ने उनका स्वागत किया, ये सब थोड़ा हमारे देश वालों को भी सीखना चाहिए कि किसी का सम्मान कैसे करते हैं। जी हां दोस्तों, ये बयान देते हुए तो मैक्सवेल ने भी काफी ज्यादा इमोशनल नजर आए। तो उनके बाद अब खुद ट्रेविस हेड ने बड़ा बयान देते हुए उन्होंने कहा, ऐसा लग रहा है कि मानो भारतीय टीम दुनिया जीत कर आई है और उन्होंने वैसा काम भी किया है जिस काम का इनाम भारतीय टीम को मिल रहा है। वहां के लोग उन्हें उतना प्यार दे रहे हैं, वहां के प्राइम मिनिस्टर ने उन्हें इतना प्यार दिया, ये Rohit Sharma के लिए टीम डिजर्व करती है। हमारी टीम भी डिजर्व करती थी, लेकिन यहाँ के लोगों ने उस तरीके का सम्मान नहीं दिया।
मैंने देखा 2023 वनडे वर्ल्ड कप जीतकर जब हमारी टीम यहाँ पर पहुँची, तब किसी ने कुछ नहीं किया। ये बड़ा ही दुखद था और शॉकिंग भी था। जी हाँ दोस्तों, हेड ने बहुत बड़ी बात कह दी है। वहीं भारत को अपना दूसरा घर बताने वाले डेविड वार्नर ने कहा, इसीलिए इंडिया मेरा सबसे फेवरेट देश है, क्योंकि जितना प्यार आपको भारत में मिल सकता है, उतना दुनिया के किसी भी कोने में नहीं। T20 World Cup में भारतीय टीम चैंपियन बनकर अपने घर पहुँची है। वहाँ पर उनका बहुत बेहतरीन तरीके से स्वागत किया जा रहा है। पर मुझे ऐसा लगता है कि अगर उन्होंने 2023 वनडे वर्ल्ड कप में हमें हरा दिया होता तो भारत का नजारा कुछ और ही होता। हमने भी वर्ल्ड कप जीता, लेकिन हमारा इस तरीके से कभी भी सम्मान नहीं किया गया। इस बात की कसर मुझे जिंदगी भर रहेगी। इसीलिए इंडिया मेरा सबसे फेवरेट देश है, क्योंकि जितना प्यार आपको भारत में मिल सकता है उतना दुनिया के किसी भी कोने में नहीं। दोस्तों, वार्नर के बाद बड़ा बयान दिया है ऑस्ट्रेलिया कैप्टन पैट कमिंस ने। उन्होंने कहा, एक भारतीय टीम के कप्तान है Rohit Sharma, उन्होंने वर्ल्ड कप जीत लिया है तो लोग उन पर जान न्यौछावर कर रहे हैं। वहीं साल 2023 का वर्ल्ड कप हमने जीता था तो लोगों ने हमें ऐसे रिएक्ट किया जैसे हमने कुछ किया ही ना हो। खैर, भारतीय टीम बहुत लकी है कि उनके पास इतने प्यार करने वाले लोग हैं, उनके देश के प्रधानमंत्री उन्हें इतना पसंद करते हैं। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम का स्वागत देखकर ऐसा लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया खिलाड़ी जल गए हैं। तो आप इस पर क्या कहना चाहेंगे, हमें अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ।
दोस्तों, चमचमाती हुई टी ट्वेंटी विश्व कप की ट्रॉफी लेकर जब रोहित एंड कंपनी दिल्ली में किया लैंड तो पूरे देश में मानो एक बार फिर दिवाली जैसा माहौल छा गया। और हो भी क्यों ना, भारतीय क्रिकेट टीम ने सत्रह साल के लंबे इंतजार के बाद वर्ल्ड कप की ट्रॉफी अपने नाम की है। उनतीस जून को इतिहास रचने के बाद यानी चार जुलाई को Rohit Sharma की अगुवाई वाली भारतीय टीम ने अपने देश में कदम रख दिया है। दिल्ली में आते ही भारतीय खिलाड़ियों का जोरदार स्वागत किया गया और ढोल नगाड़े के शोर से जश्न का नजारा अलग ही था। इसके बाद भारतीय खिलाड़ी सीधा भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से मुलाकात करने पहुँचे, लेकिन इसी दरमियान भारतीय कप्तान Rohit Sharma हमारे चिरंजीवी प्रधानमंत्री जी के लिए कुछ ऐसा कर गए जिसके अतरंगी अंदाज में एक बार फिर उनके सामने सबके दिलों में खास जगह बना ली है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने टीम इंडिया को उनके साथ ब्रेकफास्ट करने और उनको सम्मान देने के लिए प्रधानमंत्री आवास में आमंत्रित किया था। भारतीय खिलाड़ी भी मौके का बखूबी फायदा उठाते हुए सीधा प्रधानमंत्री आवास पहुँच गए और दिल्ली में उनका जोरदार स्वागत हुआ। लेकिन प्रधानमंत्री आवास में जो हुआ उसने भारतीय खिलाड़ियों के सम्मान में चार चाँद लगा दिए। खुद मोदी जी ने सभी भारतीय खिलाड़ियों के सामने हाथ जोड़कर उन्हें वेलकम किया। सभी खिलाड़ियों ने हाथ मिलाया और उनसे मुलाकात की, उनकी पीठ थपथपाई और उन्हें बधाई दी। ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया से ज्यादा खुश तो नरेंद्र मोदी जी हैं। उन्हें अपने भारतीय खिलाड़ियों पर गर्व हो रहा था। यह मोमेंट ऐतिहासिक था जहाँ मोदी जी ने पूरी टीम इंडिया और ट्रॉफी के साथ तस्वीर भी क्लिक कराई। पूरी टीम इंडिया के साथ बैठकर पहले ब्रेकफास्ट किया और फिर एक लंबी मजेदार मीटिंग की। लेकिन अब एक बार वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि जैसे ही Rohit Sharma मोदी जी से मुलाकात करने आते हैं तो उनकी आँखें नम हो गई। वो बेहद भावुक और खुश नजर आ रहे थे और काफी इमोशनल थे। जैसे ही मोदी जी ने हाथ जोड़कर उनका वेलकम किया, रोहित ने रिस्पेक्ट दिखाते हुए सीधा नरेंद्र मोदी जी के सामने झुककर उनके पैर छू लिए और उनका आशीर्वाद ले लिया। यह अद्भुत लम्हा देखकर हर कोई मौजूद दंग रह गए और मोदी जी भी दंग रह गए। उन्होंने तुरंत कंधा पकड़कर Rohit Sharma की पीठ थपथपाई, उन्हें उठाया और सीने से लगाकर उन्हें शाबाशी देते हुए दोबारा ऐसा कुछ भी करने से मना किया। उनका कहना था कि अब भारत देश की आप शान है, मुझे आपके सामने झुककर प्रणाम करना चाहिए और आप मेरे पैर छू रहे हैं, ये आपको शोभा नहीं देता। सच में उनके इन अनमोल शब्दों ने तो वहाँ मौजूद हर किसी को उन दोनों के लिए तालियाँ बजाने पर मजबूर कर दिया। मोदी जी ने गले लगाकर Rohit Sharma को सराहा, उन्हें अंदर ले गए और उनके साथ तस्वीरें क्लिक करवाई। उन्हें अपने बगल में बैठाकर मज़ेदार मीटिंग के साथ में ब्रेकफास्ट किया और इन दोनों महान हस्तियों के बीच हुए इस खूबसूरत लम्हे ने पूरे क्रिकेट जगत को 140 करोड़ हिंदुस्तानियों का दिल जीत लिया है। तो दोस्तों, अब Rohit Sharma के इस जेस्चर पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
दोस्तों, चमचमाती हुई ट्रॉफी को लेकर बारबाडोस से भारतीय क्रिकेट टीम पहुँची नई दिल्ली। तो खिलाड़ियों का किया गया अनोखे अंदाज में स्वागत, ढोल नगाड़े के साथ मनाया गया जश्न, खुशी में झूम उठा पूरा हिंदुस्तान। तो आखिर सभी खिलाड़ियों का किस तरीके से किया गया भव्य स्वागत, कैसे झूम उठा खिलाड़ियों के सम्मान में पूरा हिंदुस्तान, कैसे लाखों की तादाद में भारतीय फैंस खिलाड़ियों के स्वागत में पहुँचे एयरपोर्ट, वो अद्भुत नजारा तो हम आपको जरूर दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारतीय टीम के चैंपियन बनने में सबसे बड़ा योगदान किस खिलाड़ी का है? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारतीय टीम ने आखिरकार T20 World Cup की ट्रॉफी जीत का सत्रह साल बाद अपने सपने को पूरा कर लिया और चमचमाती हुई ट्रॉफी को अपने नाम कर लिया। ये उपलब्धि टीम इंडिया ने Rohit Sharma की कप्तानी हासिल की, जिससे पूरा हिंदुस्तान खुशी से झूम उठा। मानो देश में दोबारा दिवाली मनाई जा रही हो, हर कोने में हिंदुस्तान के जश्न का माहौल छाया हुआ है। वहीं अब भारतीय टीम के लंबे इंतजार के बाद सभी खिलाड़ी बारबाडोस से रवाना होकर सुबह छह बजे दिल्ली एयरपोर्ट पहुंचे। वहां पर लाखों की तादाद में भारतीय फैंस खिलाड़ियों के सम्मान में जमावड़ा लगाकर खड़े थे। पूरा हिंदुस्तान खुशी से झूम रहा था, सभी की आँखों में खुशी के आँसू नजर आ रहे थे। वहीं ढोल नगाड़े के साथ हर कोई तैनात था। जैसे ही भारतीय टीम एयरपोर्ट से बाहर निकली, लाखों की संख्या में फैंस चैंपियन चैंपियन के नारे लगाने लगे, ढोल नगाड़ा बजाने लगा। हर कोई टीम इंडिया के सम्मान में तैयार था। यहाँ तक कि खिलाड़ियों के अंदर भी उतनी ही उत्सुकता नजर आ रही थी। रोहित, विराट से लेकर सूर्या, हर कोई अलग माहौल में नजर आ रहा था। हर किसी के चेहरे पर खुशी का अंदाज दिखाई दे रहा था। जैसे ही ढोल नगाड़ा बजना शुरू हुआ, भारतीय कप्तान Rohit Sharma भी अपने आप को रोक नहीं पाए। वो भी नगाड़े की धुन में नाचना शुरू कर दिए। रोहित को देखकर पूरा हिंदुस्तान एक बार फिर खुशी से झूम उठा। और हो भी क्यों ना, लंबे अंतराल के बाद टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप की ट्रॉफी अपने नाम की है। सभी खिलाड़ी भारत वापस आकर काफी खुश थे। हर किसी के चेहरे पर खुशी झलक रही थी। एयरपोर्ट पर फैंस का सैलाब देखने को मिल रहा था। फैंस एयरपोर्ट पर भारी संख्या में अपने खिलाड़ियों का स्वागत करने के लिए पहुँचे थे। हर किसी ने टीम इंडिया का जोरदार स्वागत किया। मानो देश में दोबारा दिवाली मनाई जा रही हो। आज का पूरा दिन भारतीय खिलाड़ियों के नाम है। सबसे पहले दिल्ली में जश्न मनाया गया। सभी भारतीय खिलाड़ी मोदी जी से मुलाकात करेंगे। उसके बाद टीम इंडिया मुंबई के लिए रवाना हो जाएगी। वहां पर भारतीय टीम के लिए पूरी प्लानिंग की गई है। सबसे पहले तो मरीन ड्राइव से लेकर वानखेड़े स्टेडियम तक लगभग दो किलोमीटर का रोड शो किया जाएगा और फिर वानखेड़े स्टेडियम में टीम इंडिया के लिए खास प्रोग्राम आयोजन किया गया है। वहां पर भी टीम इंडिया का अनोखे अंदाज में स्वागत किया जाएगा। पूरे देश में भारतीय टीम के बारबाडोस से वापस आने से मानो खुशी का माहौल छा गया है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, Rohit Sharma और महेंद्र सिंह धोनी में कौन सबसे महानतम खिलाड़ी और कप्तान है? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए।
दोस्तों, वेस्टइंडीज से चैंपियन बनकर भारतीय सरजमी पर वापस लौटी अभी अभी टीम इंडिया। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। भारतीय टीम ने साउथ अफ्रीका को फाइनल मैच में हराकर T20 World Cup को अपने नाम किया है। इसके बाद अब भारतीय टीम वेस्टइंडीज की धरती से चैंपियन बनने के बाद अभी अभी भारतीय जमीन पर आ पहुंची है। तो आखिरकार भारतीय टीम चैंपियन बनने के बाद कितने बजे और किस तरीके से शानदार अंदाज में भारतीय सरजमी पर लौटी है, ये तो आपको बताएंगे ही। साथ में अब भारतीय टीम के साथ भारत की धरती पर क्या-क्या पूरा होने वाला है, इस बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है?